नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel में। और दोस्तों, आज की इस वीडियो में आयुर्वेद की एक और महत्वपूर्ण औषधि की जानकारी लेकर हम एक बार फिर हाजिर हैं आप लोगों की सेवा में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में एक ऐसी औषधि के बारे में हम आपको जानकारी दे रहे हैं जो कि हमारे स्वास्थ्य के नजरिए से बहुत ही ज्यादा फायदेमंद होती है। तो दोस्तों, अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक जरूर करें। दोस्तों, आज हम बात कर रहे हैं काली जीरी के बारे में। तो चलिए जानते हैं क्या है यह औषधि और क्या-क्या होते हैं इसके फायदे। दोस्तों, काली जीरी एक छोटे आकार का औषधीय गुणों से भरपूर पौधा होता है। काली जीरी स्वाद में तीखी और तेज होती है, हमारे मन और मस्तिष्क को ज्यादा उत्तेजित करती है। दोस्तों, चरक संहिता में स्पष्ट उल्लेख है कि शरीर में कैसा भी जहर हो, काली जीरी उसको नष्ट करने की क्षमता रखती है। हालांकि यह नॉर्मल जीरे की तरह ही होती है, लेकिन इसका जो कलर होता है वो काला होता है। यह आम जीरे से मोटा होता है। दोस्तों, अब बात करते हैं इसके गुणों की। यह खून की सफाई में कारगर होती है। जी हाँ दोस्तों, यह औषधीय पौधा बहुत सी बीमारियों को दूर करने में मददगार होता है। यह शुगर यानी कि डायबिटीज को कंट्रोल में रखने में उपयोगी है और आपके बालों की देखभाल और वृद्धि करने में काफी ज्यादा इसका फायदा देखा जाता है। साथ ही चर्म रोगों में यह फायदेमंद है। यह आपके कोलेस्ट्रॉल को कम करता है। यह खून की सफाई में भी काफी कारगर है और पेट के कीड़े नष्ट करने में इसका उचित उपयोग किया जाता है। दोस्तों, कुष्ठ रोगियों को भी इससे लाभ हुआ है। यूरिन संबंधित समस्याओं के निदान के लिए इसका उपयोग किया जाता है। यह गर्भाशय के स्वास्थ्य के लिए फायदेमंद है। मेथी और अजवाइन के साथ इसे लेने पर वजन घटाने में उपयोगी और जहरीले जीवों के काटने या फिर डंक लगने पर इसका उपयोग लाभ देता है। काली जीरी का उपयोग गठिया, हड्डियों, आंखों की समस्याओं के निदान और बालों के विकास आदि के लिए भी किया जाता है। दोस्तों, यह वजन घटाने के लिए बहुत ही ज्यादा इफेक्टिव औषधि इसे मानी जाती है। जी हाँ दोस्तों, इसका मुख्य रूप से बहुत से व्यक्तियों द्वारा इस्तेमाल ही वजन को कम करने के लिए किया जाता है, क्योंकि दोस्तों काली जीरी में आपकी पाचन शक्ति बढ़ाने की क्षमता होती है। जिन लोगों को कब्ज या पेट वाली बीमारियां हैं, वे इसमें दो अन्य औषधियां मिलाकर प्रयोग कर सकते हैं। दोस्तों, इस मिश्रण को त्रियोग कहा जाता है। तीनों औषधियों में मेथी दाना, जमाण और काली जीरी का बराबर मात्रा में अनुपात ले। यह तीनों चीजें आपको आसानी से मार्केट में उपलब्ध हो जाएंगी। वजन घटाने के लिए भी यह प्रभावी मानी जाती है। इसके लिए आपको करना क्या है कि 20 ग्राम काली जीरी लेनी है आपको, 100 ग्राम मेथी और 40 ग्राम अजवाइन में इसे मिलाना है और सभी को हल्के से भून लेना है। ज़्यादा ना भुने, हल्का सा इसे भून ले। इसके बाद दोस्तों ये जो मिश्रण तैयार हुआ है इसे हवा बंद डिब्बे में आपको स्टोर करके रख लेना है। जी हाँ, ऐसा डब्बा जिसमें कि हवा घुस ना पाए, ताकि यह हवा के संपर्क में लगातार न रह सके।
रोज सोने से पूर्व हल्के गुनगुने पानी के साथ आपको इसका सेवन करना है। यह महिलाओं के लिए वजन घटाने का बहुत ही उत्तम उपाय है। आप इसे ट्राई कर सकते हैं और अपने वजन को घटा सकते हैं। इस पाउडर से दोस्तों आपकी पाचन शक्ति में सुधार होता है। लेकिन दोस्तों किन्हीं किन्हीं लोगों को यह सूट नहीं करती है, तो ऐसी सिचुएशन में आयुर्वेद विशेषज्ञ से आप परामर्श ले लेंगे तो आपके लिए बेहतर होगा। दोस्तों चरक संहिता में यह भी बताया गया है कि स्पष्ट है कि शरीर में कैसा भी जहर हो काली जीरी उसको नष्ट करने की क्षमता तो रखती है। इसमें शरीर में मौजूद हर प्रकार के कीड़ों को नष्ट करने की भी मारक क्षमता है। दोस्तों केवल चार ग्राम काली जीरी को लेकर उसको 100 ग्राम पानी में धीमी आंच पर उबालें। जब पानी की मात्रा घटकर 50 ग्राम बच जाए तो उसको थोड़ा ठंडा करके पी जाए। लेकिन याद रखें, ये बहुत कड़वा होता है। केवल इसको दो से तीन दिन तक पीना ही पर्याप्त होता है। इसकी तासीर गर्म होती है और सभी के लिए उपयोगी और उपयुक्त हो यह आवश्यक नहीं है। इसलिए इसके प्रयोग से पहले किसी अच्छे आयुर्वेदाचार्य से आप परामर्श ले लें और उसके बाद ही इसका उपयोग शुरू करें। तो दोस्तों देखा आपने, ये थी एक आयुर्वेदिक कमाल की औषधि काली जीरी, जो कि बहुत से स्वास्थ्य गुणों से भरपूर होती है हमारे लिए। तो दोस्तों यही थी हमारी आज की जानकारी और वीडियो। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर वीडियो अच्छी लगती है इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और अगर आप लोग नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर दबाएं। वीडियो देखने के लिए और अपना कीमती समय देने के लिए आप सभी लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद।